भिंडी की सब्ज़ी किसी को पसंद हो या ना हो, मगर बात जब KURKURI BHINDI की आती है तो ये सबको पसंद आती है। लेकिन डीप फ्राई होने की वजह से खाने में थोड़ी सी हिचकिचाहट होती है। तो आज आपकी इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन कर देते हैं। आज हम KURKURI BHINDI बनाएंगे सिर्फ दो चम्मच तेल से, वो भी एयर फ्रायर में बिना डीप फ्राई किए। उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए भिंडी। इन्हें अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे और सुखा लेंगे। इसके बाद एक नाइफ़ की हेल्प से इसके टॉप और बॉटम पार्ट को कट कर कर अलग कर देंगे। अब इसे बीच में से कट कर कर पतला पतला कट कर लेंगे, जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी तरीके से हम सारी भिंडी काट कर तैयार कर लेंगे। और अगर आप चाहें तो इसके बीच वाला पार्ट रख भी सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। अगर बीज सॉफ्ट है तो आप रख लीजिए और अगर थोड़े से भी हार्ड है बीज तो उनको निकाल कर अलग कर दीजिए। यहाँ पर हमने सारी भिंडियों को काट कर तैयार कर लिया है। अब हम इन्हें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम भिंडी में कुछ मसाले मिलाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन, दो चम्मच चावल का आटा, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। आप यहाँ पर कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप अपने खाने में यूज़ करते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा ऑयल या फिर पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भिंडी के अंदर जो मॉइस्चर है और जो ऑयल हमने डाला है उससे इन मसालों की कोटिंग भिंडी पर अच्छे से हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए सारी भिंडियाँ अच्छे से मसाले से कोट हो चुकी हैं। अब हम एयर फ्रायर की बास्केट के अंदर इन्हें डाल देंगे और एक स्पून की हेल्प से या फिर हाथ से इन्हें थोड़ा सा फैला देंगे ताकि सारी भिंडियाँ इवनली फैल जाएं। अब हम एयर फ्रायर की बास्केट को बंद कर कर इसे कुक करेंगे 180 डिग्री पर 12 से 15 मिनट के लिए। 15 मिनट बाद भी अगर आपको लगे कि भिंडी अभी अच्छे से कुक नहीं हुई है तो आप इसे 2 से 3 मिनट और कुक कर सकते हैं। और यहाँ पर टाइमिंग कंप्लीट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि ये हमारी चटपटी KURKURI BHINDI बनकर तैयार है, वो भी बिना डीप फ्राई किए सिर्फ दो चम्मच ऑयल से। और आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से कुक हुई हैं। आप जब गर्मा गर्म इन्हें एयर फ्रायर से निकालेंगे तो ये आपको थोड़ी सी सॉफ्ट लगेंगी, पर जैसे ही आप इन्हें बाहर निकालेंगे थोड़ी देर बाद ये एकदम क्रिस्पी हो जाएंगी। और अब हम इन्हें एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और गार्निशिंग के लिए आप इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला और नींबू डाल दीजिए और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। और अगर आज की ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन मिल सकें।